तो हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं तिमबर डेक कारगो के बारे में और क्या-क्या स्टोवेज रेकोमेंडेशन होता है आज पर दे कोड़ अफ से प्रैक्रिस फोर डे कैरेज ऑफ टिमबर डेक कारगो तो स्टोवेज की रिक्वार्मेंट होती है कि टिमबर डेक कारगो को लोडिंग करने से पहले हमें यह एंसर करना होता है कि जो भी हैज कवर्स है और जो भी अधर ओपनिंग होते है वो सुद सेल भी सिक्यूरली क्लोज अन बैटन डाउं सेकेंड पॉइंट जो वेंटिलेटर्स है एर पाइप है वो इफिसेंटली पोटेक्टेड है थार्ड पॉइंट एकुमिलेशन ओफ आइस और स्नोर सुद भी रिमॉफ सेकेंड पॉइंट होता है कि जो ढंब डेक्ट कार्गो को हमें ऐसी अशावयचिड करना होता है चाकि हमें जो एक्सेस होता है एकुमेडेशन का वो सेफ और सेफ क्रणिस फैक्ट्री हो पाइलेट बार्डिंग एक्सेस मेसिनेरी असपेस और कोई भी रिलियुएट एक्स जो कि हम डेली वर्क के लिए उस करते हैं वो सब सो श्रसक्रि को लएक्सेस होना चाहिए हो कि है वहां पे हम लौक लोडिंग नहीं कर सकते है इसे कर रॉता है खिए वैसे डिदो प्निम जो कि जैसे यूंत पालेट बोर्डिंग एकसस हो गया है अगर ऐसे एडिया में अगर वहाँ इंट्री इंग्रेस ओंप वाटर होता है तो उसके लिए हम क्या करेंगे। प्रोपली क्लोज कर देंगे अब सिक्रोड कर देंगे अगेंस इंट्री ऑफ पॉटर नेक्स पर बोलता है कि जो भी सेप्टी एकुप्मेंट से जो डिवाइसे से फोरीमोट ऑपरेशन ऑफ और जो सौंडिंग पाइप है शुट भी लेप्ट एक्सेसेबल कि उसकी जुरू लोडिंग हम करें टिमबर डेक्स का उससे जो नेवीगेसन है जो भी नैसेसरी वर्क आप जहाज का होता है वह सारे इंटरफेर नहीं होने चाहिए किसी ब्याव में अब फिर बोलता है कि टिमबर डेक्स कार्गो जो है वह एक ऐसे हाइट तरक हमें लोड़ करना होता है स् तो नविगेंटा कि जो दरता है कि जो विशिबलेटी पीडे मिली चόςकी होनी चाहिए सटेड पन बोलता है कि सेफ मार्जीन जो होता है इस्टेबिटी इस में चैनल ऐर सेप्ध मोरण क्यों दो तो नोटेट्ट एक्सिड देन्सिटी ओप डा वेधर देग है एक है जो भी हैज कॉमिंग आ या वेधर देख है उनकी जो लौट देंसिटी है उस्ते ज्याद हमें लोट नहीं करना होता है तीमब देख कर और विफोर सेलिंग हम लोग क्या करते हैं थोरो राउं इंस्पेक वितल